The market was at 6.3, 6.5.
Transfer of 2.2 lakh crores.
Hello everyone, welcome to pwonlyias। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के सेशन के अंदर, जहां पर हम लास्ट वीक के यानी कि 14 जुलाई से लेकर 21 जुलाई के बीच में जो भी कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमी रिगार्डिंग कुछ current affairs थे उनको यहाँ हम आज डिस्कस कर लेंगे अच्छे से। दोस्तों पहला जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है हमारे जेम प्लेटफॉर्म के रिगार्डिंग। दरअसल में जब मैं बात करता हूँ जेम प्लेटफॉर्म की, it stands for government e market place. अब जैसे कि आप लोग भी कुछ सामान खरीदते होंगे अमेज़ॉन से, फ्लिपकार्ट से, ऐसे अलग-अलग जगह से आप भी अपना सामान खरीदते हो। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ ना, हमारी जो सरकार होती है उसको भी तो बहुत सारी चीज़ें खरीदनी होती हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट्स खरीदने होते हैं। प्लस हमारे जो आपके सरकार की अलग-अलग जो मिनिस्ट्रीज़ हो गया, राइट, उन मिनिस्ट्रीज़ में जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उनको भी बहुत कुछ खरीदना पड़ता है, बहुत सारा स्टेशनरी का सामान खरीदना होता है। इस तरह से बहुत सारी एन नंबर ऑफ चीज़ें खरीदनी होती हैं। उसमें गुड्स भी आ जाते हैं, उसमें सर्विसेज भी आ जाती हैं, ठीक है। और आप नोटिस करो ना यार, जो सरकार चीज़ें खरीदती हैं वो कोई दस हज़ार पाँच हज़ार में नहीं, वो लाखों करोड़ों में होती हैं, है कि नहीं? क्योंकि इतने मैसिव लेवल के ऊपर चीज़ें खरीदनी होती हैं। अब अगर आप नोटिस करो, अगर ये जो सारा प्रोक्योरमेंट हो रहा है, सरकार जहाँ से सामान ले रही है, अगर यहाँ पर कुछ लोग मिलकर सामने वाली पार्टी के साथ कुछ समझौता कर ले तो, तो दिक्कत हो जाएगी ना, बीच में करप्शन का केसेस यहाँ पे बन सकते हैं, है ना। क्योंकि मान लो मान लो ऑफिस के लिए क्या करना है, ऑफिस के लिए कुछ स्टेशनरी खरीदनी है, तो इस केस में हो सकता है कोई डिपार्टमेंट का एक बंदा यहाँ पर इस पर्टिकुलर कंपनी के साथ सेटिंग कर ले, राइट, और उससे करप्शन हो जाएगी, ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब ऐसी समस्याएं पहले आया करती थी, उन्हीं समस्याओं को दूर करने के लिए ना हमने ये सारी चीज़ें ऑनलाइन कर दी, ठीक है। जैसे आप लोग अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट से खरीदते हो, बिल्कुल उसी तरह से हमारी जो मिनिस्ट्रीज हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी ये सारी चीज़ें ऑनलाइन खरीदनी पड़ेंगी। अब ऑनलाइन तो सब कुछ पता लग जाता है कहाँ पे रेट किसका कम है, राइट, गेटिंग द पॉइंट. तो बहुत ज़्यादा ऑनलाइन होने की वजह से चीज़ें ट्रांसपेरेंट हो गई हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें अकाउंटेबिलिटी आ गई है, क्योंकि अब हर एक एक्शन को देखा जाएगा कि कोई सामान अगर कोई खरीदा जा रहा है, किस रेट पे खरीदा गया, क्यों खरीदा गया, कहाँ से खरीदा गया, तो आपसे आप ऑनलाइन सारे सस्ते ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। तो अब ये जो पहले एक तरह से आपस में कोल्यूसिव करप्शन हो रहा था ना, अब वो वाला करप्शन अब यहाँ पे रुक गया है। अब अगर मैं बात करूँ गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की, तो जो पहला क्वार्टर था 2024-25 का, वहाँ पर 1.24 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का सामान यहाँ पे जेम पोर्टल के माध्यम से खरीदा गया। एंड ऐसा बताया जा रहा है कि इस साल के अंत तक, मतलब फिस्कल ईयर के अंत तक, ये जो प्लेटफॉर्म होगा दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बन जाएगा in terms of the amount purchase using this particular portal.
अब आप पूछेंगे इंडिया का पोर्टल बने बड़े टॉप पे बनेगा तो अभी कौन सा है? अभी दरअसल में अगर मैं बात करूँ ना, साउथ कोरिया का कोनेप्स करके है, ये अभी करंटली दुनिया का सबसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है। दूसरे नंबर पे हमारा भारत का जेम पोर्टल है एंड तीसरे नंबर के ऊपर सिंगापुर का आपको जीबिज आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ एक पॉइंटर्स हम और डिस्कस कर लेते हैं हमारे जेम पोर्टल के बारे में। तो जैसा मैंने बताया, ये एक वन स्टॉप पोर्टल बन जाता है ताकि आप कोई भी चीज़ प्रोक्योर कर पाओ, ठीक है, जो भी आपके डिपार्टमेंट को, ऑर्गेनाइजेशन को, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को चाहिए होती है। 2016 में इसको लॉन्च किया गया था ताकि ट्रांसपेरेंसी एंड एफिशिएंसी बढ़े एंड पब्लिक प्रोक्योरमेंट के अंदर स्पीड बढ़ाई जा पाए। ध्यान रखने वाली बात यह है कि नोडल मिनिस्ट्री यहाँ पे आपको ministry of commerce and industry देखने को मिल जाती है। अब जो भी आपका गवर्नमेंट यूजर्स हैं, ठीक है, उनको यहीं से आपको परचेज करना हुआ, ऐसा यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है by the ministry of finance. तो इस तरह से ई बिडिंग हो गया, रिवर्स ई ऑक्शनिंग हो गया, ये सारी चीज़ें इसके माध्यम से करी जा सकती हैं। आप यहाँ पे नोटिस भी कर पाओगे कि हमारे जो बायर्स हैं या जो आपके सप्लायर्स हैं उनके लिए डेफिनेटली बहुत सारे फ़ायदे हैं। फॉर एग्जांपल, यही इसी पर्टिकुलर पोर्टल से एंड टू एंड रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, पूरा ट्रांसपेरेंसी है, आसानी से जो बायर है वो बहुत आराम से इस चीज़ को खरीद सकता है, क्या उसको खरीदना है। डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आ जाते हैं, किसी को आप सिलेक्ट करो, कंपेयर करो, सर्च करो, राइट, एंड आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस भी हैं, ठीक है ना। तो ऐसे डेफिनेटली बहुत सारे बेनिफिट्स आपको देखने को मिल जाते हैं बायर के पर्सपेक्टिव से। सिमिलरली आपका जो सेलर है, तो सेलर को भी क्या हुआ, सेलर को भी डायरेक्ट सारे के सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स का डायरेक्ट एक्सेस मिल गया। एक ही शॉप के ऊपर आप बिड करोगे, रिवर्स ऑक्शन कर सकते हो, है ना, और वेंडर्स की रेटिंग वगैरह भी यहाँ पे आ जाती है। तो ये सब फायदे आपके जेम प्लेटफॉर्म के आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल Rishabh Sharma sir PW पर जा सकते हो। इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ के साथ साथ जो भी यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं, जो कंटेंट वगैरह होता है, वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक होगा फाइनेंस कमीशन के रोल के रिगार्डिंग। देखो फाइनेंस कमीशन दरअसल में क्या है, आपकी एक संवैधानिक body, it is a constitutional body under article 280, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स कुछ पॉलिटी पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे, कुछ इकोनॉमी का भी है, तो दोनों का मिक्सचर आपको ये टॉपिक में देखने को मिल जाएगा। हमारे जो प्रेसिडेंट जी हैं उनके द्वारा फाइनेंस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है एवरी फिफ्थ ईयर, या फिर जब भी उनको टाइम मतलब उनको लगे कि अब नेसेसरी है तो उसको यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट किया जा सकता है। ध्यान में रखना, ये देखो ये छोटी छोटी बातें होती हैं, यहाँ पे बात क्या है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की। कल को यूपीएससी स्टेटमेंट चेंज करके प्राइम मिनिस्टर लिख देगा या कुछ फाइनेंस मिनिस्टर लिख देगा तो वो स्टेटमेंट अपने आप में गलत हो जाएगी। अब ये तो समझ आ गया कि चलो ठीक है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, पर ये काम क्या करती है, इसका काम देखो दरअसल में ये होता है कि।
जो आपका टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना, जैसे आपका नेट प्रोसीड ऑफ टैक्सेस हुए, तो यूनियन एंड स्टेट्स के बीच में कैसे बटेगा and at the same time states को कैसे कैसे कौन सी चीज़ मिलेगी, वो सारी चीज़ें डिटर्मिन करना इनका ही काम होता है। इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये सिर्फ क्या कर सकते हैं, ये सिर्फ सजेशन दे सकते हैं, बाद में उसको मानना ना मानना वो तो सरकार के हाथ में है, पर ये सजेशन दे सकते हैं, सेंटर बाउंड नहीं है इनके सजेशन से। उसके साथ ही साथ रूल्स क्या होंगे जो ग्रांट्स एंड एड्स के लिए, वो इनके द्वारा बताए जाते हैं। इसके साथ ही साथ आपके जो पंचायत्स हैं, म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, उनके कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट को हम कैसे और ऑगमेंट कर सकते हैं, वो सजेशन दिए जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर प्रेसिडेंट साहब भी यहाँ पे इनको यहाँ पे कुछ आ, काम दे सकते हैं, इनको बताया जा सकता है एंड वो जो मैटर इनको रेफर किया जाएगा वो यहाँ पे इनको बताना पड़ेगा। फिर अकॉर्डिंगली इसके बेसिस के ऊपर एक रिपोर्ट बनती है, वो रिपोर्ट सबमिट होती है प्रेसिडेंट साहब को, जो कि यहाँ पर पार्लियामेंट के दोनों सदनों के दोनों हाउसेस के सामने यहाँ पे उस रिपोर्ट को रखा जाता है। फिर इस रिपोर्ट के बाद में एक एक्सप्लेनेटरी मेमोरेंडम भी होता है, चलो वो बात तो चलो ठीक है। अब थोड़ा सा और इसके बारे में डिस्कस करेंगे कौन कौन से मेंबर्स होते हैं इसके अंदर। तो दरअसल में अगर हम बात करें, यहाँ पर आपको एक चेयरपर्सन एंड आपको चार अदर मेंबर्स इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। कितने टाइम के लिए होंगे, ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के लिए होता है। जनरली जो होता है ना इनका टर्म, वो आपका पाँच साल का ही हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड नॉर्मली जो रिकमेंडेशन इनकी होती हैं वो बनाने में इनको लगभग दो साल का समय यहाँ पे लग जाता है। इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान में रखनी है कि मेंबर्स आपके रीअपॉइंट भी यहाँ पे किए जा सकते हैं। अब देखो संविधान के अंदर तो लिख दिया कि हाँ फाइनेंस कमीशन होगा, प्रेसिडेंट को कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, ये सब बातें, पर उनकी क्या क्या कंडीशंस होंगी ये संविधान में नहीं लिखा। तो संविधान में क्या लिखा है, संविधान में ये लिखा कि पार्लियामेंट को ऑथराइज किया गया है कि मेंबर्स की जो क्वालिफिकेशन है उनको डिटरमिन करें। तो उसी के हिसाब से पार्लियामेंट ने पता क्या किया है, पार्लियामेंट ने कुछ क्वालिफिकेशन दी हैं। क्या है कि जो चेयरमैन होने चाहिए ना, वो उनका पब्लिक अफेयर्स के अंदर डेफिनेटली एक्सपीरियंस होना चाहिए, और जो बाकी चार मेंबर्स हैं उनकी ये चार कंडीशन होनी चाहिए। पहली कि हाई कोर्ट जज एक होने चाहिए या फिर उनकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कि वो हाई कोर्ट के जज बन पाए। दूसरा है उस पर्सन को यहाँ पे फाइनेंस एंड अकाउंट्स की अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तीसरे पर्सन को फाइनेंशियल मैटर्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में एक्सपीरियंस होना चाहिए। एंड चौथे पर्सन को यहाँ पे economics की स्पेशल नॉलेज होनी चाहिए। तो ये चार पर्सन और साथ साथ चेयरमैन का मैंने आपको बता ही दिया, पब्लिक अफेयर्स के अंदर एक्सपीरियंस होना। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर जो था हमारा, मतलब है बेसिकली, उसके हिसाब से अगर हम बात करें तो इनके पास सारी की सारी पावर्स है जो कि एक सिविल कोर्ट के पास होती है। यानी कि अगर मान लो किसी विटनेस को कॉल करना हो तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे इनके द्वारा करी जा सकती हैं। अब देखो यार ये बातें चलो हो गई। अब जो पैसा डिस्ट्रीब्यूट होता है फाइनेंस कमीशन के द्वारा वो कैसे डिसाइड किया जाता है, तो ये जो डिसाइड होना होता है कि हाँ सेंटर के बीच में कितना होगा, सेंटर और स्टेट्स में क्या चेंजेस आएंगे, कितना पैसा सेंटर से स्टेट की तरफ जाएगा एंड स्टेट्स में आपस में कैसा बटेगा, यही चीज़ें होती हैं। एक्चुअल में क्या है, देखो ये रहा आपका सेंटर और इस तरह से आप जानते हो बहुत सारी स्टेट्स होती हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को सेंटर से टोटल पैसा कितना गया, इस चीज़ को हम बोलते हैं वर्टिकल डेवोल्यूशन, ठीक है। और कौन सी स्टेट को कितना मिलेगा, किसी दूसरी स्टेट को कम मिलेगा, किसी को ज़्यादा मिलेगा, इसको बोलेंगे हम क्या, इसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन।
समझ गए? तो सर इसको डेवोल्यूशन को तरीका क्या होता है? देखो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल उस स्टेट की पॉपुलेशन कितनी है, कितनी उनका इनकम लेवल कितना है, कितना पीछे है वो, कहीं ना कहीं फर्टिलिटी लेवल कितना है, तो ऐसे अलग अलग क्राइटेरिया के बेस के ऊपर देखा जाता है एंड अकॉर्डिंगली रिकमेंडेशन यहाँ पे दी जाती हैं। इंपॉर्टेंट बात आप नोटिस करोगे ना, पहले अगर मैं बात करूँ थर्टीन फाइनेंस कमीशन की, तो उन्होंने बत्तीस परसेंट ये कहा था कि सेंटर का शेयर होना चाहिए जो स्टेट के साथ शेयर होगा। फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने इसको बढ़ा दिया फोर्टी टू परसेंट, तो बहुत अच्छा हुआ, यानी कि स्टेट्स का कंट्रीब्यूशन मतलब स्टेट्स के लिए जो पैसा मिलना था वो बढ़ गया। फिफ्टींथ ने भी ना लगभग सेम ही रखा, उसने फोर्टी वन कर दिया। ये दरअसल में एक परसेंट ना जम्मू एंड कश्मीर की वजह से था कि क्योंकि वहाँ पे आप नोटिस करोगे कि जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी की तरफ बना दिया गया था, तो इस वजह से एक परसेंट कम हुआ, अदरवाइज वो नंबर आपको सेम ही देखने को मिलता। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें तो पिछले फाइनेंस कमीशन ने और भी बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, राइट। अगर यहाँ पे लगता है कि हाँ सेंटर को एड करना चाहिए तो वो भी यहाँ पे करी जा सकती है। Plus at the same time जो सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन जो अब रिकमेंडेशन देगा आने वाले समय के अंदर, वो यहाँ पे फोकस ये भी करेगा कि लोकल बॉडीज, आपके पंचायत, आपके म्यूनिसिपैलिटीज, उनका हम कैसे कहीं ना कहीं उनको बेनिफिट कर सकते हैं। तो ये भी कुछ एक चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे डिस्कस करी जा रही हैं। तो बार बार ये न्यूज़ में आता है तो एक बार हमने इसका होलिस्टिक डिस्कशन ही यहाँ पे हमने कर लिया। अब चलते हैं अपने मेंस की डिस्कशन की तरफ। देखो यहाँ पर जो मैंने आपको पिछले हफ्ते मेंस का क्वेश्चन दिया था वो ये था कि भारत में जितनी भी आपको या ज़्यादातर बेरोजगारी देखने को मिलती है वो अपने आप में स्ट्रक्चरल है नेचर के अंदर। और मैंने आपसे आगे पूछा था कि मेथडोलॉजी बताइए, एग्जामिन कीजिए उसको, हमारे देश में जो बेरोजगारी निकालने के लिए करी जाती है, एंड इसमें इंप्रूवमेंट्स हम यहाँ पे क्या क्या सजेस्ट कर सकते हैं। देखो आपको ना ये क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ मेजरली मुझे ना आपको थोड़ा स्ट्रक्चर समझाना है कि आप आंसर्स लिखोगे कैसे। आप समझो एक तो पहली बात, यहाँ पर जैसे हम बात करते हैं ना इंट्रोडक्शन, बॉडी ऑन कंक्लूजन की, बिल्कुल ठीक बात है, इसमें तो लिखना तो ऐसे ही है। आप स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में ना एक बेसिक आइडिया दे सकते हो कि लेट से आप बता सकते हो कि भारत में कितनी बेरोजगारी है, how much unemployment is in India. आप लेटेस्ट नंबर्स यहाँ पे आप बता सकते हो, लगभग छः परसेंट के आसपास है, पर आप लेटेस्ट नंबर जो भी आपके एग्जाम के सामने होंगे आप उस नंबर को यहाँ पे अपने सामने यहाँ पे लिख सकते हो। Plus at the same time आप यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा कि कैसे ये जो लिखा है ना वर्ड, कि कैसे ज़्यादातर बेरोजगारी स्ट्रक्चरल है, तो वो आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। चाहो तो आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन में ये चीज़ एक्सप्लेन कर दो, या फिर बॉडी का बिल्कुल माइनर सा हिस्सा लेके आप यहाँ पे इसको एक्सप्लेन किया जा सकता है। स्ट्रक्चरल देखो बहुत ही सिंपल चीज़ होती है। स्ट्रक्चरल का अर्थ होता है कि मान लो जैसे आपके कुछ वर्कर्स हैं, ठीक है, वर्कर्स और जो एग्जिस्टिंग मार्केट में कंडीशंस है ना, उसके लिए जो स्किल्स चाहिए, उस स्किल्स के अंदर हमें एक गैप कई बार देखने को मिल जाता है। यानी कि जो लोग काम करना चाहते हैं, ठीक है ना, पर उनको काम मिल नहीं पा रहा। काम क्यों नहीं मिल पा रहा? काम इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि उनके मतलब एक टेक्नोलॉजी में एक शिफ्ट आ चुका है, कुछ नई टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं, plus at the same time लोगों के अंदर स्किल डेफिशिएंसीज हैं, जिस वजह से कई बार हमारी ग्रोथ तो होती है पर वो अपने आप में जॉबलेस ग्रोथ हो जाती है।
तो ये वाला पार्ट आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में भी लिख सकते हो और अगर आप चाहो तो बिल्कुल एक छोटा सा हिस्सा आप अपना बॉडी का भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर तो आप डेफिनेटली थोड़ा स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बता दोगे, जॉबलेस ग्रोथ के बारे में आप बता सकते हो, हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज के बारे में बता सकते हो, कैसे कैसे टेक्नोलॉजी शिफ्ट हुआ है, ऑटोमेशन आया है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया है, जिस वजह से हमें ये स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट आज के समय देखने को मिल रही है। एंड वर्कर्स को हम जो स्किल्स देने चाहिए, जो हमारे ग्रेजुएट्स को स्किल्स देने चाहिए, वो हम कहीं ना कहीं नहीं दे पाए हैं। बहुत सारी रिपोर्ट्स भी आती है, जैसे कि एम्प्लॉयबिलिटी रिपोर्ट हमें बता देती है, है ना, तो वो थोड़ा सा आप मेंशन कर सकते हो। ये तो थोड़ा बेसिक आपका स्टार्टिंग हो गया। अब आना है आपको मेन क्वेश्चन के ऊपर, जो बात कर रहा है कि भाई ये बताओ कि हमारे यहाँ पे कौन सी मेथडोलॉजी अडॉप्ट हो रही है एंड उसको आप थोड़ा एग्जामिन करो। देखो आप लोग ना इस बारे में जानते होंगे कि जब मैं बात करता हूँ अनएम्प्लॉयमेंट की, तो आपको यहाँ पे पी एल एफ एस के बारे में डेफिनेटली बताना ही पड़ेगा, that is periodic labour force survey, क्योंकि इसी के माध्यम से हमारी जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो यहाँ पर कैलकुलेट होती है। दरअसल में हुआ क्या कि हमारी जो एन एस ओ है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, उसके द्वारा 2017 के अंदर पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे को यहाँ पे लॉन्च किया गया, जिसके माध्यम के ऊपर ना हर साल हम यहाँ पे इस चीज़ को करने की कोशिश करते हैं ताकि एक पता लग पाए कि कितनी बेरोजगारी भारत के अंदर हमें देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पर हमारी ना अलग-अलग आपको, अ, तरीके आपको देखने को मिल जाएंगे। एक आपने सुना होगा जिसको हम जानते हैं यूजुअल स्टेटस अप्रोच के बारे में, एक आपका होता है जो इसको हम बोलते हैं करंट वीकली स्टेटस, और साथ ही साथ आपका जो डेली स्टेटस की मैं यहाँ पे बात कर सकता हूँ। अब इन चीज़ों को भी थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर सकते हो। जैसे अगर मैं बात करूं यूजुअल स्टेटस अप्रोच की, ये यहाँ पर बात करता है पिछले 365 डेज की, यानी कि लास्ट एक साल की यहाँ पे बात करता है सर्वे से एक साल पिछले का काम, यानी कि पिछले एक साल के अंदर जो कहीं ना कहीं जिसको ज़्यादातर टाइम जो बेरोजगार रहा उनको इसके माध्यम से कैलकुलेट किया जाता है। उसी के साथ अगर मैं बात करूं करंट वीकली स्टेटस की, तो यहाँ पर बात करी जाती है पिछले एक हफ्ते की, कि उस इंसान को पिछले एक हफ्ते में कितना काम मिला या काम नहीं मिला। उसी तरह से अगर मैं बात करूं डेली स्टेटस या करंट डेली स्टेटस की, उसका बात होती है कि एक दिन के अंदर मतलब उसको कितना घंटे काम मिल रहा है, नहीं मिल रहा, कम काम मिल रहा है या कैसे हो गया, तो उसके हिसाब से अलग-अलग तरीके हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो मेजरली जो मेथडोलॉजी जो यूज़ करी जाती है ना, वो इसी के रिगार्डिंग होती है कि आप पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के माध्यम से इसमें जो अलग-अलग, अ, चीज़ें होती हैं उसके हिसाब से, अ, ये चीज़ चेक करी जाती है कि किसको कितना बेरोजगार है एंड कितना नहीं है। एक्चुअल में अब तो ये जो चीज़ें हम कैलकुलेट कर रहे हैं ना, यहाँ पर हमारा हम रूरल के लिए भी करते हैं, हम आपका जो अर्बन एरियाज है वहाँ पर भी हो गया, आपका एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया, आपका नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया, इन सब चीज़ों के लिए भी यहाँ पे ये चीज़ करी जाती है। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे हमारी जो मेथडोलॉजी होती है ना, आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि ये हमारी इस तरह से कुछ मेथडोलॉजी हमें देखने को मिल जाती है। अब उसने इतना ही नहीं पूछा, उसने आगे पूछा है कि भाई आप इंप्रूवमेंट्स भी तो बताओ इसके अंदर कि क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स आगे करी जा सकती हैं। तो डेफिनेटली देखो बहुत सारी इंप्रूवमेंट्स यहाँ पे आप सजेस्ट कर सकते हो। पहली बात तो आपने नोटिस करा, जैसे मैं बात कर रहा था आपके यूजुअल स्टेटस अप्रोच की, तो आपने नोटिस किया होगा कि यार यहाँ पर ना बंदे से क्या पूछा जाता है कि एक साल का अपना बताओ, लास्ट वन ईयर का, राइट। तो ये जो अपना आप में रेफरेंस पीरियड होता है ना, ये अपने आप में रेफरेंस पीरियड बहुत लंबा हो जाता है कि आप कह रहे हो कि एक साल का अंदर बताओ, तो कहीं ना कहीं उस बंदे को याद हो नहीं याद हो, तो रेफरेंस पीरियड इतना बड़ा होना ये एक बार कई बार इशू क्रिएट करता है। इसके साथ ही ना जो आप इसके माध्यम से डेटा कलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, जो डेटा कलेक्शन वाला प्रोसेस है, उसके अंदर भी ना हम कई बार रियल टाइम चेंजेस को हम नहीं देख पाते, राइट। तो रियल टाइम चेंजेस को हम देख पाएँ इसके लिए भी हमें frequency of data collection increase करनी पड़ेगी। इसके साथ ही ये जो रेफरेंस पीरियड की बात कर रहा था, ये रेफरेंस पीरियड को हमें थोड़ा कम करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो एक्चुअल में जो आपके सर्वे करने वाले लोग हैं, राइट, जो सर्वे कर रहे हैं उनको भी यहाँ पे हमें थोड़ा सा और एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि सिर्फ आप बेसिक क्वेश्चन मत पूछो, आगे फर्दर आप इंसान को प्रोब करने की कोशिश करो ताकि हमें एक डायरेक्ट एक आइडिया मिले। कई बार हमें ऐसा भी नोटिस करने को मिला है कि जो इनफॉर्मल सेक्टर का प्रॉपर डेटा है वो हमारे सामने अवेलेबल नहीं हो पाता, जिस वजह से क्या होता है, जिस वजह से हमारे पास एक कंप्लीट पिक्चर नहीं आ पाती। तो ये कुछ इश्यूज तो डेफिनेटली थे एंड यही आपके कि इनफॉर्मल सेक्टर का डेटा कैप्चर करो अच्छे से, डायरेक्ट प्रोबिंग करो, आपका यहाँ पे टेक्नोलॉजी का आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे चाहे आप उसमें बात कर लो बिग डेटा एनालिटिक्स की, या आप बात कर ले सकते हो इंटरनेट ऑफ थिंग्स की। इसके माध्यम से रियल टाइम के ऊपर आप ये चीज़ें मेजर कर पाओगे एंड एक अच्छा एक आपको आइडिया लग पाएगा। बाकी देखो रेगुलर बेसिस पे ये चीज़ें होती रहनी चाहिए, तो वो भी एक इंप्रूवमेंट आप सजेस्ट कर सकते हो। Plus at the same time अगर हमने ना प्रॉपर स्किल मैपिंग सर्विस हमने यहाँ पे कंडक्ट करने स्टार्ट किए, तो उसके हिसाब से हमें एक आइडिया मिलेगा कि कहाँ कहाँ पे कितना गैप है between the education and the industry and कैसे हम उस चीज़ को फिर अकॉर्डिंगली एड्रेस कर सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आप यहाँ पे डेफिनेटली बता सकते हो। ध्यान में रखने वाली बात यह है ना कि देखो आपके केस में ना पहले तो थोड़ा सा ये स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट को एक्सप्लेन करना ज़रूरी था, फिर मेथोडोलॉजी क्या है उसको थोड़ा बताना ज़रूरी था, एंड फिर कहीं ना कहीं हम क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं ये चीज़ें बतानी इंपॉर्टेंट बन जाती है। अगर आपने यहाँ पर कोई भी एस्पेक्ट मिस किया तो आपके मार्क्स उस केस में कम हो जाएंगे। फिर अच्छे से आप अकॉर्डिंगली कंक्लूड कर सकते हो कि कैसे हम कहीं ना कहीं स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट को और एड्रेस कर सकते हैं, क्या चीज़ें हम कर सकते हैं जिसके माध्यम से कुछ ऐसे इंटरवेंशंस हों जिसके माध्यम से हमारे देश में जो बेरोजगारी है वो कम हो पाए एंड उससे जो गरीबी है एंड जो अदर एस्पेक्ट्स आते हैं वो भी हम टैकल कर सकते हैं। एट द सेम टाइम अगर आप चाहो तो कंक्लूजन के अंदर कुछ एक गवर्नमेंट स्कीम्स का भी हल्का सा जिक्र किया जा सकता है कि सरकार ने ये स्कीमें लाई है, थोड़ा सा अच्छा और इम्प्लीमेंटेशन करने से, ये ये तरीके करने से हम एक सोसाइटी की तरफ बढ़ सकते हैं जहां पर मतलब जो कि इंक्लूसिव ग्रोथ जहां पे हमें देखने को मिल जाए। तो ऐसा कुछ आप कंक्लूजन भी यहाँ पे आप दे सकते हो। तो मेरा पॉइंट मेजरली आपको समझाने का ये था कि आपको ना सारे के सारे कंपोनेंट्स एड्रेस करने होंगे क्वेश्चन के। ऐसा मत करो कि कोई आपने कंपोनेंट छोड़ ही दिया या मिस कर दिया, क्योंकि जब आप ऐसा करते हो ना कि कंपोनेंट मिस कर देते हो तो उससे अपने आप में फिर आपके मार्क्स इस पेपर के अंदर आपको कम देखने को मिलते हैं।
राइट दोस्तों, ठीक है। अब आज का आपका होमवर्क भी 2023 का ही आपको एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया था care economy and monetised economy में क्या अंतर है, तो एंड बाकी और क्वेश्चन भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो डेफिनेटली आप ट्राई कीजिएगा एंड मुझे अकॉर्डिंगली आप कमेंट्स में बताना कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा। लास्ट वीक मैंने आपको एक होमवर्क दिया था जहां मैंने पूछा था कि मनी सप्लाई यहाँ पर कैसे कैसे इंक्रीज हो सकती है। देखो अपने आप में ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था जब मैं बात करता हूँ ना मनी सप्लाई इंक्रीज करने की, राइट। तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे कि जब भी आपकी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज परचेज करती है सेंट्रल बैंक, मान लो आरबीआई ने यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज परचेज करी पब्लिक से, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज परचेज करी तो बदले में क्या दिया होगा आरबीआई ने, बदले में पैसा दिया होगा, बिल्कुल ठीक बात है। एंड जब बदले में पैसा देता है तो कहीं ना कहीं क्या होता है, मनी सप्लाई मार्केट में डेफिनेटली इंक्रीज होती है। तो पहला तो अपने आप में बिल्कुल सही है। और चौथा जो स्टेटमेंट कह रहा था सेल ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ये तो बिल्कुल उसका उल्टा हो गया। गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेल करेगा तो बदले में पैसा मिलेगा आरबीआई को, तो मार्केट से पैसा कम हो जाएगा। तो पहला सही है, फोर्थ गलत है। उसी तरह से अगर मैं बात करूं, यहाँ पे कह रहा है कि गवर्नमेंट ने बोरो किया है फ्रॉम द सेंट्रल बैंक, सरकार अगर आरबीआई से बोरो कर रही है उससे भी कहीं ना कहीं आप नोटिस करोगे इवेंचुअली जो पैसा जाएगा वो मार्केट में जाएगा लोन्स के माध्यम से, तो भाई बिल्कुल ठीक है, थर्ड भी आपका यहाँ पे करेक्ट देखने को मिल जाएगा। सेकंड आपका गलत हो जाएगा कि मान लो कमर्शियल बैंक्स के अंदर यहाँ पे डिपॉजिट किया जा रहा है तो उससे कहीं ना कहीं मनी सप्लाई डिक्रीज हो रही है, तो एक्चुअल में आपका आंसर बनेगा option number C, one and three will be the correct answer. इसके अलावा मैंने दूसरा आपको होमवर्क दिया था कि इन चारों को आप अरेंज करिए in terms of decreasing order of liquidity. तो आप जानते हो देखो जो करेंसी होती है वो तो अपने आप में सबसे ज़्यादा लिक्विड होती है, इसमें तो कोई डाउट ही की बात ही नहीं है। उसके बाद आपके जो आपके टाइम डिपॉजिट्स होते हैं वो आपके कम डिपॉजिट, कम आपके लिक्विड होते हैं। लिक्विड मतलब कितनी आसानी से आप किसी चीज़ को कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। तो टाइम डिपॉजिट अगर आपने एफ डी आर डी आपने करवा रखी है बैंक के साथ, तो उसको तुड़वाने के अंदर थोड़ा टाइम बहुत तो लगेगा, बिल्कुल सही बात है। तो ये टाइम डिपॉजिट वाला आपका लेस लिक्विड है, वेयर एस आपके जो बाकी हैं वो ज़्यादा लिक्विड है। तो आपका answer option number D four greater than one greater than three greater than two आपका देखने को बन जाएगा, राइट। आज के आपका दो होमवर्क रहेंगे एमसीक्यूज के अंदर, एक यूपीएससी 2023 का ये क्वेश्चन है इनविट्स के बारे में, तो इसको आप ट्राई कर सकते हो एंड मुझे अपना आंसर आप कमेंट्स में बताइएगा। एंड दूसरा आपका होमवर्क रहेगा आपका कि इसका मतलब इकोनॉमिक डेवलपमेंट के रिगार्डिंग ये आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट्स में नीचे बता सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आज की डिस्कशन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। दोस्तों इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for the discussion.